Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ PhD के इंटरव्यू के बारे में कि PhD के इंटरव्यू में आपसे किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, किस तरह से आपको PhD Interview के लिए प्रिपेयर होना है, ठीक है। सो मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताऊंगी PhD Interview के बारे में, पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा। और अगर आप चैनल पे न्यू आए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी, ठीक है। सो PhD Interview कोई सबसे बड़ी बात तो इतना हवा नहीं होता जितना शायद हम लोग उसे बना देते हैं कि पता नहीं क्या है PhD Interview। कोई इसमें आपको स्पेसिफिक तैयारी की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। किन किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है अपने PhD Interview के टाइम पे, लिख लीजिए चाहे कॉपी पेन पर। पहली चीज़ ये है, PhD Interview देने से जाने से पहले आपको अपना रिसर्च टॉपिक दिमाग में होना चाहिए। एंड ये जो आपका रिसर्च टॉपिक होगा ना, ये टेंटेटिव होगा, ठीक है, most probable, but it is not fixed कि यही रिसर्च टॉपिक पर आप आगे जाकर रिसर्च करने वाले हो, ठीक है। सो एक एज्यूम्ड रिसर्च टॉपिक जो चाहते हैं आप इस पे करना, बट ज़रूरी नहीं है कि वही फाइनलाइज हो, because बहुत केसेस में गाइड आगे जाके आपका चेंज भी करवा सकते हैं। सो, वो आपके दिमाग में होना चाहिए। अब आप जैसे ही PhD का इंटरव्यू देने बैठते हो तो वो सबसे पहले आपको कहते हैं अपना इंट्रोडक्शन दीजिए। मोस्टली यही क्वेश्चन होता है। अपने इंट्रोडक्शन में आप इतना डिटेल में मत चले जाइएगा कि मतलब आपको क्या मेन बताना है, आपका नाम क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, अगर आपका नेट जेआरएफ क्लियर है तो वो बता दीजिए। इतनी चीज़ें मेंशन करनी है इन शॉर्ट। मतलब रहते कहाँ पे है, एड्रेस, ये सब ना बताने बैठ जाना, ठीक है। दूसरी चीज़ आपसे पूछी जाती है आपका रिसर्च एरिया, ठीक है। अगर जैसे आप इकोनॉमिक्स से बिलोंग करते हैं तो पूछेंगे क्या रिसर्च एरिया आपका। अगर आप बताएंगे कि डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, तो वो जो आपको क्वेश्चन पुट करेंगे ना, फिर वो डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के ही करेंगे। ऐसा नहीं होता कि PhD Interview में मतलब आपको सारे, बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता है कि सारी इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस कहीं से भी पूछ लिया जाए। वो पहले आपसे आपका रिसर्च एरिया पूछते हैं। अगर आप रिसर्च एरिया माइक्रो इकोनॉमिक्स बताओगे तो उनके क्वेश्चंस का टारगेट जो है वो माइक्रो ही रहेगा। बात समझे ना। सो ये चीज़ एक दिमाग में रखिएगा कि आप कौन से एरिया से आपकी रिसर्च बिलोंग करेगी, ये आपको पता होना चाहिए। क्विकली आपने आंसर देना है कि मेरा रिसर्च एरिया एक पर्टिकुलर इस सब्जेक्ट से बिलोंग करता है, ठीक है। सो वो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आपको, जैसे मनी एंड बैंकिंग बताया वो पूछ लेंगे, हाई पावर्ड मनी क्या होती है, ठीक है। सो उसके बाद वो आपको ये भी कह सकते हैं कि अपना जो रिसर्च टॉपिक आपने लिया है वो क्या है। सो आप ब्रीफली एक्सप्लेन करेंगे this is my research topic, और उसे थोड़ा सा वो इलेबरेट करने के लिए बोलेंगे क्या इसमें आपने लिटरेचर रिव्यू किया, थोड़ा सा इसे इलेबरेट कीजिए। So you have to elaborate, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत आपको उसे इलेबरेट करना पड़ेगा। ये पूछ सकते हैं कि आपने क्यों सोचा कि आपको इसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में रिसर्च करनी है। उसके लिए आपके पास कोई अच्छा आंसर होना चाहिए कि that's why, this is the reason why I am Why I want to pursue research at that particular university, ठीक है। सो वो चीज़ पूछी जा सकती है। तो यही मेन चीज़ें होती हैं जो आपको PhD Interview में पूछे जाते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, वो आपकी नॉलेज चेक करते हैं, बट नॉलेज से ज़्यादा वो आपकी पर्सनैलिटी चेक करते हैं। That means कि आपने, आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन क्या है, आप में कॉन्फिडेंस है या नहीं है, ये भी चीज़ें मैटर करती हैं आपके PhD Interview में, because ये एक हायर स्टडी है, मतलब सबसे ऊपर लेवल की स्टडी से ऊपर कुछ है ही नहीं। तो आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन, आपका बातचीत करने का ढंग, प्रेजेंट करने का ढंग, अपनी बात को दूसरे के सामने रखने का ढंग, यह इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहता है ऑब्वियसली, ठीक है। सो ये सब चीज़ें हैं, इसमें कुछ आपको स्पेसिफिक तैयार नहीं करना, आपका रिसर्च एरिया आपके दिमाग में होना चाहिए, आपका रिसर्च टॉपिक आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। सो इसके अलावा अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं और मेरे साथ अपने यूजीसी नेट के सपने को पूरा करना चाहते हैं, जेआरएफ के सपने को, then आप मेरी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस भी होती हैं, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम ग्रुप पे रोज़ अपडेटेड मिलता है। उस टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा अगर आप मेरी प्लस क्लासेस देखना चाहते हैं जिसमें आपको पूरा पूरा फुल कोर्स मिलेगा, सो उसके लिए आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं अनअकैडमी पर, प्लस या आइकनिक सब्सक्रिप्शन। अनअकैडमी की ऐप डाउनलोड करके आपको सिस्टम समझ आ जाएगा कैसे सब्सक्रिप्शन लेनी है। आपको यूज़ करना है मेरा कोड SIMAR10, जिससे आपको इंस्टेंट टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। ये कोड डिस्क्रिप्शन में भी आपको मेंशन किया गया है। इंस्टेंट टेन परसेंट ऑफ लेने के लिए किसी भी तरह की सब्सक्रिप्शन पर, whether it is UPSC, CBSE, any government exam etcetera etcetera, आप ये कोड यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिलने वाला है अनअकैडमी की किसी भी तरह की सब्सक्रिप्शन पर, ठीक है जी। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.